ओए नाम तो बता तेरा नाम तो बता तेरा।
चुप।
सॉरी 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 क्या है मैं फ्लो में आ गया था ना इसके लिए।
अच्छा हुआ फ्लो में आया था, नहीं तो बह जाता।
नहीं यार रंचो क्या है बात ही कुछ ऐसी खुशी की है।
क्या खुशी की बात है।
<laughs> यार रंचो।
अरे बताना शर्मा क्यों रहा?
नहीं क्या है रंचो तू नहीं चाहता कि शादी हो?
मेरी तो शादी हो गई है ना।
नहीं मेरी मेरी शादी की बात कर रहा है। तू नहीं चाहता कि अपने दोस्त की शादी हो?
जरूर जरूर जरूर। तो क्या शादी के लिए लोन चाहिए क्या?
नहीं नहीं लोन नहीं चाहिए।
नहीं नहीं मांगना भी नहीं है, नहीं वैसे कुछ मेरे पास।
नहीं नहीं लोन नहीं चाहिए यार रंचो। क्या है मैं जिस लड़की से प्यार करता हूँ उससे कहने से डर रहा हूँ कि मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ उससे शादी करना चाहता हूँ।
हाँ तो मैं क्या करूँ?
यार तू तो बड़ा तजुर्बेदार है।
है
नहीं मतलब तू तो बड़ा आ, आ, माहिर है इस मामले में। मुझे ये बता मैं अपनी गर्लफ्रेंड को कैसे कहूँ कि मैं उससे प्यार करता हूँ उससे शादी करना चाहता हूँ?
क्या आइडिया चाहिए?
हाँ आइडिया चाहिए यार।
हम्म, अपनी गर्लफ्रेंड को किसी अच्छे से रेस्टोरेंट में लेके जा,
हाँ अच्छा फिर?
फिर उसे इतना खिला इतना खिला इतना खिला जब तक पतली ना हो जाए।
हाँ पर रंचो खाने से पतली कैसे होगी?
अरे वो नहीं साले, तेरी जेब।
तो? ओके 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 फिर?
फिर उससे कहना I love you. कैसे कहेगा?
I love you.
भौंक मत, यार सवाल।
अच्छा अच्छा तू ही बता कैसे बोलूं?
डार्लिंग I love you. हाँ तू कर।
I love you.
Very good. Feeling नहीं आई, फीलिंग आनी चाहिए।
अच्छा फीलिंग भी आनी चाहिए।
हाँ
I love you.
Very good, शाबाश, सीख गया तू तो।
वो क्या बात कर रहा है?
और एक बार कर।
और एक बार I love you.
Very good.
I love you.
बस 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 बस।
आई पर एक, एक प्रॉब्लम है यार।
क्या?
अगर उसने मना किया तो?
तो वेटर से कहना।
वे, वेटर से कहूँ I love you?
नहीं नहीं, वेटर से कहना वेटर बिल अलग अलग लेकर आओ।
तो वेटर से क्या कहूँ? वेटर बिल अलग अलग लेकर आओ।
हाँ
यार बात तो बनी नहीं यार, कोई और अच्छी आइडिया हो तो बता।
अपनी गर्लफ्रेंड को दोबारा लेकर जाओ रेस्टोरेंट में।
हाँ दोबारा लेके जाओ और I love you बोलूं
हाँ नहीं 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 नहीं, प्यार में जलबाजी अच्छी नहीं।
तो क्या कहूँ?
खाने से पहले उससे कहना अगर है तो मेरी दिलबर,
हाँ अगर है तो मेरी दिलबर,
अगर है तो मेरी दिलबर,
अगर है तो मेरी दिलबर।
तो आज का बिल तू भर।
क्या हुआ?
यार अपनी इज़्ज़त है कि नहीं? लड़की से मैं बिल भराऊँगा।
अच्छा तेरी इज़्ज़त है।
यार ऐसे बात मत कर कुछ अच्छा आइडिया बता अच्छा अच्छा जिससे बात बन जाए।
अपनी गर्लफ्रेंड को किसी गार्डन में मिलने के लिए बुला।
आ, ये आइडिया अच्छा मतलब खर्चा भी नहीं हो जाएगा बात भी बन जाएगी। फिर
फिर सुन, पहले तुम मत जाना।
पहले मैंने मैं जाऊँ। हाँ फिर
पहले उसे बुला ला,
पहले उसे बुलाओ। हाँ फिर
फिर तुम पीछे से जाना।
मैं पीछे से क्यों जाऊँ?
उसे नज़र नहीं आना चाहिए कि तू आ रहा है।
अच्छा
धीरे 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 जाना। हाँ और उसे अपनी बाहों में जकड़ लेना। <laughs> समझ में आया? क्या करेगा?
पहले तो मैं उसे बुलाऊं हाँ फिर आधे घंटे के बाद मैं जाऊँ पीछे से जाऊँ उसे नज़र नहीं आना चाहिए मैं आ रहा हूँ।
हाँ हाँ हाँ
धीरे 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 दबे पाव जाओ।
हाँ। क्या करा है?
तो देख नहीं रहे ना ऐसे देख रहा।
हाँ शाबाश वेरी गुड ये तो मैंने बताया नहीं था।
<laughs> फिर उसे अपने बाहों में जकड़ लूँ।
क्या हुआ? जकड़ लिए क्या बाहों में?
नहीं।
क्या हुआ साले?
यार अगर वो चिल्लाने लगे तो?
तो कहना, दीदी डर गई, दीदी डर गई, दीदी डर गई, दीदी डर गई, दीदी डर गई।
हाँ? दीदी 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 डर गई? यार मैं प्यार का इजहार करने जा रहा हूँ तुम कह रहे हो दीदी डर गई।
साले मार खाने से तो बच जाएगा ना।
क्या बात है रेंचो?
पहले जय तो बोल।
रेंचो की जय हो रेंचो की जय हो रेंचो की जय हो। लेकिन रेंचो तू मुझे जय जयकार करने के लिए किसके लिए कह रहा
हाँ? अबे मैं खड़ा हूँ ना, खड़ा।
है? खड़ा तो है यार।
अबे मेरा मतलब है मैं इलेक्शन में खड़ा हूँ।
तू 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 इलेक्शन में खड़ा है? हाँ मतलब आने वाले बीएमसी चुनाव में तू इलेक्शन लड़ रहा है फिर? अरे वाह वाह रेंचो महाराज की जय हो रेंचो की जय हो रेंचो की जय हो। वाह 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 मतलब तुम जीत जाओगे? ऐसा तुम्हें लगता है?
अबे जीतने के लिए कौन खड़ा है बे? अगर कोई मुझे पैसे दे तो मैं बैठ भी जाऊँगा।
मतलब अपोजिशन वाले तुझे पैसे दे तो तू बैठ भी जाएगा।
हाँ तू दे रहा है क्या?
<laughs> नहीं नहीं मैं मैं मैं, मैं मेरी क्या औकात यार तुझे पैसे दूँ। मैं पैसे नहीं दे सकता लेकिन मैं तेरी कुछ हेल्प कर सकता हूँ।
जैसे?
जैसे मैं तुझे भाषण कैसे देना चाहिए वो बता सकता हूँ लोगों को कैसे बहलाना चाहिए फुसलाना चाहिए वो मैं तुझे बता सकता हूँ।
हाँ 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 ये बता बता यार, मुझे भाषण की बहुत ज़रूरत है।
हाँ मैं पहले बोलता हूँ फिर तुम बोलना।
हाँ ओके ओके।
भाइयों और बहनों बोलो भाइयों और बहनों।
भाइयों और भाइयों
नहीं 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 भाइयों और बहनों भाइयों और बहनों
भाइयों और भाइयों।
बहन बहन बहन।
अबे बहन होगी तेरी, मेरी तो माँ है।
आ? अच्छा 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 देखिए देखिए आपके लिए कितनी इज़्ज़त है। <laughs> ऐसे नेता आपको बार बार नहीं मिलेंगे। हाँ तो आपकी माँ है।
हाँ
<laughs> तो भाइयों और माताओं नेताजी आपके शहर में आए हुए हैं आपके गली मोहल्ले में आए हुए हैं तो आपकी सारी परेशानियाँ दूर कर देंगे।
बस आप मुझे इक्कीस दो।
क्या क्या किस तो?
नहीं नहीं नहीं,
तो, तो क्या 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 कह रहे थे?
मैं कह रहा था बस आप 21 तारीख को मुझे वोट दो।
अच्छा अच्छा ये कह रहे थे कि आप 21 तारीख को इन्हें वोट दो।
ये आपकी सारी समस्या दूर कर देंगे।
बस आपकी नल की समस्या दूर हो जाएगी, सारे नल तोड़ दूंगा।
हाँ?
नहीं, मेरा मतलब है उसमें ज्यादा फोर्स आने के लिए नए लाइन बिठा दूंगा।
अच्छा <laughs> ओके, नई लाइन बिठा बिठा देंगे। आप ही आधी की है, एक की बिठा देंगे।
हाँ,
आपकी गटर की समस्या दूर कर देंगे।
सारे गटर बंद कर दूंगा। हाँ, बड़े बड़े नाले लगा दूंगा ना।
हाँ, बड़े बड़े नाले लगा देंगे। और और और
आपकी घर की समस्या दूर कर दूंगा, जिनके झोपड़े आधे हैं उनको डबल कर दूंगा।
वाह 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 वाह, जिनके झोपड़े आधे हैं उनके डबल हो जाएंगे और आपकी गली मोहल्ले में सारे मतलब गली मोहल्ले चकाचक कर देंगे। लेकिन रेंचो, जहां तक मुझे याद है ये सारे वादे, ये सारे मतलब वादे जो है वो तुमने पिछले पाँच साल पहले भी किए थे, लेकिन अब तक पूरे नहीं किए।
हाँ, हाँ, किए ना, किए ना।
कहाँ किए?
आपने खुद के घर में। खाए के पान बना रस वाला गाना अच्छा था ना?
हाँ, गाना अच्छा था। <laughs> यार रेंचो, वैसे आजकल कर क्या रहे हो?
हाँ, मैं हाँ, सरकारी जॉब,
हाँ, सरकारी जॉब मतलब
गवर्नमेंट जॉब करता हूँ ना। तो
तुम तु, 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 तुम गवर्नमेंट जॉब कर रहे हो?
फिर
वेरी गुड वेरी गुड, क्या बात है। अच्छा, तुम्हारा ड्यूटी का टाइम क्या है रेंचो?
दस से छः,
मतलब दस बजे से काम शुरू होता होगा?
नहीं दस से साढ़े दस यहाँ वहाँ की गपशप,
साढ़े दस से काम शुरू होता होगा?
साढ़े दस से ग्यारह टी टाइम,
ग्यारह बजे काम शुरू होता होगा?
ग्यारह बजे काम करना चाहता हूँ लेकिन फाइल नहीं मिलती यार,
हाँ, तो फाइल मिलती है तब तो काम करते हो कि नहीं?
तब तक लंच टाइम हो जाता है ना।
इसका मतलब तुम काम नहीं करते, आ, काम चोर हो क्या?
ए, किसको बोला काम चोर? किसको बोला?
नहीं नहीं, सॉरी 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 सॉरी, नहीं सॉरी सॉरी।
किसको बोला काम चोर? हाँ, गुस्सा मत दिला।
फिर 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 तुम काम कब करते हो यार रेंचो?
ये तो मेरा पार्ट टाइम जॉब है।
मतलब सरकारी जॉब तुम्हारा पार्ट टाइम जॉब है?
हाँ,
फुल टाइम क्या करते हो?
मेरी स्टेशनरी की दुकान है ना जवेरी मार्केट में।
जवेरी मार्केट में तुम्हारी स्टेशनरी की दुकान भी है?
हाँ।
एक बात समझ में नहीं है रेंचो, अच्छी खासी तनख्वाह, सरकारी नौकरी,
क्या? हाँ, हाँ, सैटरडे संडे छुट्टी, तीसरी उंगली ऊपर।
सैटरडे संडे छुट्टी, फिर ये तुम्हें स्टेशनरी की दुकान खोलने की क्या जरूरत पड़ी?
हाँ, साले ऑफिस की स्टेशनरी कहीं तो काम आनी चाहिए ना।
हाँ, <laughs> वाह क्या बात है, बहुत बढ़िया। अच्छा वैसे
छोड़ना यार, वैसे वैसे गर्मियों का सीजन चल रहा है, कहीं घूमने जाते हैं हिल स्टेशन पे।
घूमने?
हाँ,
<laughs> नहीं नहीं घूमने नहीं यार, मेरे लगातार प्रोग्राम चल रहे हैं तो मैं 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 घूमने नहीं आ सकता, मुझे छुट्टी नहीं मिली। वैसे तुम्हें छुट्टी मिलेगी?
फिर
तुम गवर्नमेंट जॉब, मैंने सुना कि पिछले महीने भी तुम दस दिन की छुट्टी पे गए थे।
तो क्या हुआ? बिल्कुल।
यार ये तुम लोगों को हर महीने छुट्टी मिलती कैसी है?
मतलब?
मतलब पिछले महीने गए थे, अब तुम कह रहे हो कि अभी भी जा रहे हो कि दस दिन के लिए छुट्टी पे, ये तुम्हें छुट्टी मिलती कैसी है?
हाँ हाँ, जब मैं बॉस के कैबिन में चला जाता हूँ नहीं।
छुट्टी मिल जाती है?
<laughs> सर मेरी मेरी सास मर गई।
दस दिन की छुट्टी सैंक्शन।
क्या बात करो, दोबारा छुट्टी चाहिए होती तो?
फिर सर मेरा ससुर मर गया। दस दिन की छुट्टी सैंक्शन।
लेकिन तीसरी बार तो छुट्टी नहीं मिलती होगी रेंचो तुम्हें।
मिलती है मिलती है मिलती है।
तीसरी बार भी छुट्टी मिलती है? हाँ, तीसरी बार क्या बहाना?
सर मेरी सास मर गई। क्या हुआ, तू उंगलियां क्यों गिन रहा है?
नहीं, एक बात समझ में नहीं।
क्या?
पहले तो सास मर गई, फिर ससुर मर गया, फिर सास मर गई।
हाँ, हाँ, हाँ,
ये सास दोबारा कैसे मर सकती है?
यही सवाल मेरे बॉस ने पूछा था।
तो तुमने जवाब क्या दिया?
मैंने कहा मैं क्या करूं सर, सास मरती है तो ससुर दूसरी शादी कर लेता है।
शादी का माहौल चल रहा है, शादी की हर तरफ क्या क्या, हाँ, वही वही बैंड बाजा बारात चल रहा है।
बैंड बाजा बारात।
तो रेंचो, शादी के बारे में तुम्हें बहुत अनुभव है।
हाँ हाँ बिल्कुल।
<laughs> तो एक बात बताओ, फिल्म लाइफ में और असली लाइफ में क्या फर्क है?
हाँ हाँ, फिल्म लाइफ में बड़ी मुश्किलों के बाद शादी होती है और असली लाइफ में शादी के बाद मुश्किल होती है यार।
सही बात है। क्या तुम शादीशुदा हो?
नहीं यार, मैं वैसे ही दुखी हूँ।
<clears throat> अच्छा, अ, ये रेंचो, अ, शादी में दूल्हे के साथ बाराती क्यों होते हैं?
हाँ, क्योंकि लोगों का कहना है कि किसी की खुशी में जाओ ना जाओ, लेकिन उसकी मुसीबत में जरूर जाना चाहिए।
अच्छा, दूल्हा जो है वो घोड़े के बजाय गधे पे बैठ के क्यों नहीं आता?
हाँ, तू गया था क्या?
नहीं यार, सवाल है यार, प्लीज ऐसे मत बोलना। दूल्हा जो है वो घोड़े के बजाय गधे पे बैठ के क्यों नहीं आता?
क्योंकि दुल्हन दो दो गधों को देखकर कहीं बेहोश न हो जाए।
अच्छा <laughs> रेंचो, आखिरी सवाल।
हाँ
<laughs> ये इतनी मुसीबत है, इतनी टेंशन है, तो फिर भी लोग शादी क्यों करते?
हाँ हाँ, क्योंकि दोस्त अकल बादाम खाने से नहीं, ठोकर लगने से आती है।
आइए हम आज आपसे मिलवाते हैं हमारे मशहूर डॉक्टर, डॉक्टर रैंचो। <laughs> मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं और हाल ही में कुछ महीनों पहले विदेश से आए हुए हैं। विदेश में इनके बहुत हॉस्पिटल है और विदेश में इनकी बहुत मुर्दा कमाई है। विदेश में इनकी बहुत मुद्रा कमाई है, विदे, विदेशी मुद्रा कमाई है।
हाँ हाँ, पहले क्या बोला था?
नहीं नहीं, वो केला खाता नहीं इसलिए जबान फिसल गई। Sorry sorry sorry.
आ, अच्छा डॉक्टर साहब यानी रेंचो यार तुम्हें डॉक्टर कहूँ रेंचो कहूँ?
नहीं यार रेंचो बोल, डॉक्टर रेंचो बोल, नहीं डॉक्टर बोल।
अच्छा जो भी है डॉक्टर साहब।
हाँ अभी आया नैन पे।
डॉक्टर साहब क्या है मेरी बाई टांग में दर्द है।
तो बाई को भेज दो, तुम क्यों आई हो?
नहीं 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 आप समझे नहीं, मेरी बाई टांग में दर्द है।
अच्छा अच्छा ठीक कर दूंगा, कोई बात नहीं।
डॉक्टर साहब क्या है, मैं सवेरे जब उठा हूं तो आधे घंटे तक मेरे सर में बहुत दर्द होता है।
तो आधे घंटे बाद उठा करो।
कैसे इलाज कर रहा है?
क्या वाला?
नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं, इलाज हो जाएगा ना मेरा?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा डॉक्टर साहब, जो आदमी परिवार नियोजन पे विश्वास नहीं रखता हो उसे क्या कहते हैं?
हाँ हाँ डैडी।
डॉक्टर साहब हाल ही में आपके अस्पताल में मरने वालों की संख्या बहुत कम हुई है, इसके पीछे राज क्या है?
हाँ हमारे डॉक्टर हड़ताल पे जो गए थे।
अच्छा डॉ- डॉक्टर रेंचो, आप अपने पहले ऑपरेशन के बारे में बताइए, कुछ अनुभवों के बारे में बताइए।
हाँ अबे इंटरव्यू ले रहा है या इलाज करने आया है?
नहीं नहीं इलाज करने आया, लेकिन यार तू इतने सालों के बाद मुझे मिला है, मुझे बताना विदेश में आ, मतलब तेरा जो पहला ऑपरेशन था उसके बारे में मुझे बताओ।
हाँ वो मेरा पहला ऑपरेशन मैं कभी भूल नहीं सकता।
क्या बात है, मतलब इतना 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 सक्सेसफुल ऑपरेशन रहा।
सुन तो सही पहले।
अच्छा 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 सुना सुना सुना।
मैं ऑपरेशन थिएटर में फूलों की माला लेकर खड़ा था।
अच्छा।
हाँ जैसे पेशेंट अंदर आया वो मुझे देखकर चौंक गया। उसने मुझे देखा, मैंने उसे देखा। उसने मुझसे देखते ही कहा, डॉक्टर साहब ये फूलों की माला किस लिए? मैंने कहा, ये मेरा पहला ऑपरेशन है, अगर सक्सेस रहा तो मेरे लिए, नहीं तो तेरे लिए।